हेलो एब्रीवर्ण वेल्कम बैक टू पुनम्स मेनी वर्ल्ड और मैं हूँ पुनम विंटर सीजन खत्म होने वाला है गाजर का सीजन भी खत्म होने वाला है तो आज मैंने बना लिये हैं गाजर के माल पुए तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरी चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें साथ में ही बैल आइकन को भी प्रेस कर लें तो चलिए स्टार्ट करते हैं यह मैंने ग्रैंडिंग जार लिया है उसमें डाल एक बोल ले लेते हैं पीसीवी गाजर को इसमें डाल देते हैं चार चमज डाल देते हैं सूजी दो चमज डाल देते हैं मैदा थोड़ा सा डाल देते हैं ग्रेट कियावा सुखन आरियल सूजी डालने से माल पूए एकदम क्रिस्पी क्रंची बनते हैं और थोड़ा सा मैदा भी मिक्स किया है मैदा बैंडिंग का काम करता है अब ले लेते हैं थोड़ा सा दूद थोड़ा थोड़ा दूद एड़ करते हैं मिक्स कर लेते हैं इसका एक बैटर बना लेते हैं स्मूथ सा आदा गिलास सभी कम दूद इसमें लगा है अच्छी तरह से चला लेते हैं और दस मिनट के लिए इसे रेस्ट पर रख देते हैं दस मिनट हो गए है इसका बैटर एक दिम स्मूथ हो गया है सूजी फूल गई है अब लास मिस में डाल देते हैं आदा चमच बेकिंग सोटा अच्छी से मिक्स कर लेते हैं यह बनाने के लिए एकदम रेडी है तेल कर लेते हैं गैस की फ्लेम को मीजम रखा है और एक बड़े से चमच की हल्प से इसे तेल में डाल देते हैं धिरे धिरे करके तीन चार डल जाएंगे एक बार में कोई बड़ा हो गया तो कोई छोटा हो गया तेल में जाते ही एकदम फैल जाते हैं बड़े बड़े हो जाते हैं फूल जाते हैं यह सिख गए हैं दूसरे बैच के भी डाल देते हैं इनको भी मीडियम फ्लेम पे सिख लेते हैं बहुत जल्दी सिख जाते हैं पांच साथ मिनिट में यह सिख जाते हैं मीडियम फ्लेम पे यह बनके एकदम रेड़ी हैं इनके उपर डाल देते हैं अब चाशनी चाशनी में डुबोनी की जरत नहीं पड़ती है इनको उपर से डाल देते हैं चाशनी तो हो जाते हैं यह तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए चैनल को सबस्क्राइब भी कर लीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक लिए बाई बाई